KL Rahul कप्तान है, एंडी फ्लावर कोचिंग स्टाफ में शामिल है, निकोलस पूरन और दीपक हुड्डा मिडिल ऑर्डर में शामिल हैं, कृष्णप्पा गौतम और रवि बिश्नोई स्पिन डिपार्टमेंट में शामिल है। यही थी पंजाब की 2020 की टीम, लेकिन अब ये है लखनऊ की 2023 की टीम। समानता काफी, फर्क एक रिजल्ट्स में, जहां पंजाब ज्यादा जीत नहीं पाए थे, लखनऊ चार में से तीन मैच जीत के काफी कंफर्टेबल पोजीशन में है। तो लखनऊ और पंजाब के इस मुकाबले में क्या ये बरकरार रख पाएंगे लखनऊ? आइए जानते हैं युसूफ़ पठान से। युसूफ़, शुक्रिया आपके टाइम के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया।
पंजाब से शुरुआत करते हैं, क्योंकि पहले दो मैच जब पंजाब ने जीते तो सबको लगा कि अरे ये काफी स्ट्रांग टीम है, लेकिन वापस पिछले दो मैच हार के, ना सिर्फ हारे लेकिन बैटिंग में कुछ नहीं आया शिखर धवन के अलावा, तो ये एक काफी बड़ी सरदर्दी उनके लिए।
बिल्कुल, बहुत बड़ी सरदर्दी है, ये तो बीमारी है, क्योंकि एक बल्लेबाज जो है वो 20 ओवर तक खेलने की कोशिश कर रहा है और साथ में जो ओवरसीज बल्लेबाज है उनसे कोई खास प्रदर्शन नहीं आ रहा, तो ये उन्हें जिम्मेदारी लेनी होगी और बतौर बल्लेबाजी टीम अपनी बल्लेबाजी का जो स्तर है वो बेहतर करना होगा, क्योंकि बहुत ज़रूरी होता है कि देखिए आप सिर्फ शिखर धवन रन बना रहे फिर भी वो 150 या एक सौ पंचावन या 140 के आसपास पहुंच रहे 20 ओवर खेल जो खेलते हैं शिखर धवन। अगर साथ उनका अगर कोई दो बल्लेबाज या तीन बल्लेबाज अगर उनका साथ दे तो वही स्कोर 170, 180 हो सकता है। आ, हमने देखा है कि उनकी गेंदबाजी में भी आ, आ, उतना दमखम नजर आया है कि लास्ट ओवर तक मैच गए हैं, तो बल्लेबाजी का स्तर थोड़ा ऊपर करना होगा।
उस हिसाब से मैथ्यू शॉर्ट, जिन्हें जॉनी बेयरस्टो के रिप्लेसमेंट के तौर पर लाया गया टीम में, पहले मैच में रन नहीं बनाए थे, लेकिन गुजरात के खिलाफ इंप्रेसिव स्टार्ट किया था उन्होंने। एक जो पैटर्न है बाकी बैटर्स में, स्पेशली आप जितेश शर्मा जैसे बल्लेबाज को अगर देख लें, चार पांच नंबर पे खेल रहे हैं, तीन बार चार पारियों में उन्होंने बीस को पार किया है, लेकिन तीस का आंकड़ा नहीं छू पाए हैं। तो यही वो सपोर्ट है जिसकी जरूरत है धवन और पंजाब को।
नहीं बिल्कुल, देखिए आप एक बतौर बल्लेबाज अगर आपको स्टार्ट मिलता है अच्छा, ये 20 रन यानी अच्छा स्टार्ट है टी ट्वेंटी cricket के लिए, 20 रन बहुत अच्छा स्टार्ट है, या कोई भी cricket में ले लो आप, 20 रन मतलब आप ठीक ठाक बॉल खेल चुके होते हो, आप विकेट की कंडीशन को अच्छे अच्छे से भाप लेते हो, आप पार्टनरशिप बिल्ड करने की सोचते हो, तो वहां पर वो 20 रन को अगर 30 रन या 40 रन करने की कोशिश करेंगे तो वो फिर अगर 20 को 30 में कन्वर्ट करेंगे तो ऑटोमेटिकली आप 30 को 40 में कन्वर्ट करने की कोशिश करोगे, तो ये पार्टनरशिप बिल्ड होगा तो बहुत फायदा होगा टीम को, और इंडिविजुअल परफॉर्मेंस से भी आपको कॉन्फिडेंस आएगा, टीम को कॉन्फिडेंस आएगा। साथ साथ में आपका जो कप्तान खेल रहा है क्रीज पे, अगर वो बॉल टू बॉल रन खेल रहा है तो वो भी कोशिश करेगा कि ठीक है पार्टनरशिप अच्छा हो रहा है, तो दो में से एक अगर चांस लेगा तो बेहतर होगा और काउंटर अटैक भी कर सकते हो आप।
पंजाब के ही एक पुराने बल्लेबाज हैं जो जब पंजाब में थे तब उन्हें ऐसी तकलीफें होती थी, लेकिन इस सीजन और पिछले सीजन भी निकोलस पूरन एक ट्रांसफॉर्म्ड इवॉल्व बैटर दिखते हुए आए हैं। शानदार पारी खेली थी पिछले मैच में चिन्नास्वामी स्टेडियम में। आ, कितना इंप्रेस हुए हैं आप उनके बल्लेबाजी से इस सीजन?
देखिए, निकोलस पूरन एक ऐसा बल्लेबाज जो कंटिन्यूसली लीग्स खेलता हुआ आ रहा है और हर जगह पे उसने अपनी छाप छोड़ी है, अच्छा प्रदर्शन किया है उसने, अच्छे अच्छे फॉर्म में नजर आया है और आईपीएल में आके उसने जिस तरह से लखनऊ को मैच जीता है, ला, जो लास्ट मैच वो जीते, बेहतरीन पारी रही उनकी। और ऐसी इनिंग आप चाहते हैं हर टीम में, हर टीम चाहती है कि हमारा एक बल्लेबाज या दो बल्लेबाज इस तरह की इनिंग खेले जब आपको जरूरत हो ट्वेल्व रन पर ओवर या टेन रन पर ओवर आपको जरूरत हो। और निकोलस पूरन ने जिस तरह से बल्लेबाजी की उस तरह से कोई आके हिट करे और हमें मैच जीता है, तो वो वो जो चीज जब होती है तो आप इंडिविजुअल प्लेयर का कॉन्फिडेंस तो ऊपर जाता ही है, लेकिन टीम का भी मोराल बहुत हाई हो जाता है। तो ये एक अपना कॉन्फिडेंस बूस्ट करने वाली बात है टीम की और इंडिविजुअल परफॉर्मेंस को।
लेकिन लखनऊ की बैटिंग को अगर हम ओवरऑल रूप से देखें यूसुफ, तो एक इनिशियल फेज में डिस्टर्बिंग ट्रेंड इमर्ज हो रहा है। आंकड़ों पर एक नजर डालेंगे तो दिखेगा कि अब तक अगर टॉप सेवन बैटर्स में देखें एलएसजी के, तो उसमें ओवरसीज बल्लेबाजों ने रन ढेरों में बनाए हैं। उनके चारों अर्धशतक के ऊपर के स्कोर ओवरसीज बैटर्स से आए हैं, जबकि जो भारतीय बैटर हैं टॉप सेवन में उनका औसत सिर्फ सत्रह रहा है, उनका स्ट्राइक रेट सिर्फ 112 रहा है। जाहिर सी बात है इसमें सबसे पहले नजरें जाती हैं कप्तान की ओर, के राहुल। इतना लो स्कोरिंग शुरुआत उन्होंने आईपीएल में पिछले पांच छह सीजन्स में कभी नहीं हुआ है उनके साथ, तो क्या बदलना पड़ेगा अब राहुल को?
नहीं देखिए, कई टीम ये सोचती है कि हमारे ओवरसीज प्लेयर रन करे, रन बनाए, क्योंकि हमारे इंडियन बैटर रन बना रहे। यहाँ पे ओवरसीज रन बना रहे लेकिन इंडियन प्लेयर्स थोड़े पीछे है अभी, वो क्लिक नहीं हुए। तो यहाँ पे इंडियन प्लेयर्स को खड़ा हो, खड़ा होके बोलना पड़ेगा कि भाई हम रन बनाएंगे, हमारे ओवरसीज प्लेयर तो रन बना रहे हैं। तो उनको ये अपना जो बैटिंग का स्तर है इंडियन प्लेयर्स को वो इम्प्रूव करना पड़ेगा। और देखिए, इंडियन जो प्लेयर है एक्सपीरियंस प्लेयर है सारे, ऐसा भी नहीं है कि वो एक्सपीरियंस नहीं है। के राहुल है, दीपक हुड्डा हो गए, कुणाल पंड्या हो गए, ये अच्छा cricket खेले हुए और अच्छा कंट्री के लिए भी खेले। बस ये है कि यहाँ पे उन्हें अपना हाथ उठाना होगा और कहना पड़ेगा कि भाई हम रन बनाएंगे, हम छोटी छोटी पार्टनरशिप करेंगे, लेकिन जो क्योंकि हेवीली रन बना रहे हैं ओवरसीज प्लेयर जो ऊपर टॉप के है, तो यहाँ पे उनको अपना हाथ उठा के कहना पड़ेगा कि भाई हम परफॉर्म करेंगे ताकि टीम और अच्छे माहौल में आ जाए।
यही सेम ट्रेंड लखनऊ के फास्ट बॉलिंग डिपार्टमेंट में भी दिखाई देती है, क्योंकि मार्क वुड ने तो तीन मैच में नौ विकेट लिए हैं।
लेकिन जो बाकी डोमेस्टिक पेस कंटिजेंट है वो ना उतने विकेट ले पा रही है और ना ही रन रोक पा रही है। खास तौर से थोड़ा निराशाजनक रहा है आवेश खान के परफॉर्मेंसेस देखना।
नहीं देखिए फास्ट बॉलर जो है आ, मैं मानता हूं कि जितने मैचेस खेलेंगे वो उतने बेहतर होते जाएंगे। और जिस तरह की विकेट पे अभी खेले हैं लखनऊ तो आ, एक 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 मैच में ऐसा विकेट था जहां पे स्पिन स्पिन फ्रेंडली विकेट था और कंडीशन भी थोड़े अलग अलग थे। तो मेरे ख्याल से फास्ट बॉलर जो है इंडियन फास्ट बॉलर उनका थोड़ा और वक्त लगेगा एक दो मैच में मेरे ख्याल से और बेहतर होंगे। बेहतर गेंदबाजी दिखी थी लास्ट मैच में आगे आने वाली मैच में भी मेरे ख्याल से बेहतर गेंदबाजी देखने को मिले।
और जैसा आपने कहा लखनऊ के दो होम मैचेस जो हैं उसमें हमें दो कंप्लीटली ऑपोजिट मैचेस देखने को मिले। एक था रेड सॉइल पिच जहां पे 190 बने, जो स्कोर कभी नहीं बना है लखनऊ के उस मैदान पे, हाई स्कोरिंग गेम।
बिल्कुल। हम्म।
दूसरा था जहां पे 100 120 बनाने में भी दिक्कत हो रही थी, बॉल घूमे जा रही थी। आपके हिसाब से लखनऊ के लिए फेवरेबल क्या है उन दोनों कंडीशंस में से?
देखिए वो दोनों मैच जीते और अब देखा जाए तो वही टीम जीतती है जो बेहतर करती है।
बिल्कुल।
तो यहाँ पे लखनऊ ने बेहतर किया है, बेहतर cricket खेली है। उनको रेड सॉइल की विकेट मिली जहाँ पे बल्लेबाजों ने कहा कि नहीं भाई हम यहाँ पे रन करेंगे कि भाई बाउंस है विकेट में तेज आ रही थी तो बहुत आसान होता है शॉट्स खेलना। तो वहाँ पे उन्होंने अपने आप को अडप्ट किया, अपनी बैटिंग को एक स्तर ऊपर लेके गए, वहाँ पे बड़ा स्कोर किया। साथ साथ में जब तेज गेंदबाज आए तो उन्होंने भी अच्छी गेंदबाजी की। मार्क वुड ने पांच विकेट निकाले उस मैच में। फिर आप देखेंगे ब्लैक सॉइल पे, ब्लैक सॉइल पे स्पिनर्स ने बहुत अच्छा गेंदबाजी किया, क्योंकि ऑब्वियसली आप वहाँ फास्ट बॉलर से उम्मीद नहीं करोगे कि भाई वो आपको पांच विकेट निकाल के दे उस विकेट पे, लेकिन गेंदबाजी ठीक ठाक रही, स्पिनर्स ने वहाँ पे काम किया। साथ साथ में जब बल्लेबाजी की बल्ले, बल्लेबाजी का मौका आया तो एक अच्छा पार्टनरशिप देखने को मिला इंडियन प्लेयर्स के द्वारा। राहुल ने अच्छा परफॉर्मेंस किया, कुणाल ने वहाँ पे अच्छा पार्टनरशिप किया। तो ये एक अच्छी साइन होती है टीम की कि भाई आप कोई भी कंडीशन में खिला लो, हमारे जो बैटर्स है, जो बॉलर्स है, हमारे पास वो अवेलेबल है जो उस विकेट पे काम करने के लिए तैयार है और बेहतर करने के लिए देखते हैं वो हमेशा।
आखिरी सवाल, ये रैपिड फायर, अगर पंजाब को लखनऊ को अपने घर पे रोकना है तो कौन है उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी शिखर धवन के अलावा?
भानुका राजपक्षे, मैं मानता हूं कि देखिए लेफ्टी बैट्समैन है, लखनऊ के पास एक लेफ्ट आर्म स्पिनर है और एक लेग स्पिनर है, तो बहुत क्रूशल होगा उनका विकेट पे खड़े रहना।
चलिए देखते हैं पंजाब क्या कर पाते हैं लखनऊ के नए इस फोर्ट्रेस में जो लखनऊ बिल्ड कर रहे हैं अपने पहले होम कैंपेन में आईपीएल के। आपको क्या लगता है बताइए हमें कमेंट सेक्शन में।